सो हे वोटसब गाइस कैसा है आप सभी लोग सो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूँ Redmi Note 9, Redmi 9 Prime और Poco M2 डिवाइस के बार में इन तीनों ही डिवाइस के लिए Android 12 है MIUI 13 की जो टेस्टिंग है वह आपर स्टार्ट हो चुकिये और आप लोगों को जो अपटेट है वो बहुत ही जल्दी देखने को मिले वाला है इसकी क्या प्रूफ है कहां से न्यू जाना वो सामनिकल के आईए और जो अपटेट है ना MIUI 13 और Android 12 है इन तीनों ही डिवाइस के लिएस के लिएस के लिएस के लिएस के लिएस के लिए आप लोगों को कब तक मिलेगा इसकी करने वाला हूँ वीडियो को पूरा देखना अगर आप लोग इंडिया में Redmi Note 9, Redmi 9 Prime और Poco M2 जो डिवाइस है ना वो यहाँ पर यूज करते हो और वीडियो अगर आप लोगों को यह पसंद आ रही है वीडियो को अभी तक भी आपर लाइक नहीं क्या है वीडियो को लाइक कर देना वीडियो का जो लाइक टारगेट है वो है 200 लाइक का तो देखते हैं आप लोग कितने जल्दी इसको आपर कंप्लीट कर पाते हो और चेनल पे अगर आप लोगों को सब्सक्राइब कर लेना है साथ बेल आइकन को और प्रेस कर सकते हो MIUI 13 और Android 12 अप्टेट के बारे में और इसका इंडिया के अंदर क्या यहां पर चीन चल रहा है सो आप लोगों को ज़्यादा यहां पर वेट नहीं करने लगपक बहुत सारी शाओमी की जो फ्लेक्सरीव डिवाइस है वो यहां पर कंप्लीट हो चुके जिनके अंदर आप लोगों को शाओमी के डिवाइस है उनके लिए अप्टेट आ चुके अब यहां पर अप्टेट रहना वो यहां पर बाकी है ओनली ओन शाओमी के जो फ्लेक्सरीव डिवाइस है उनके लिए गाइस यह जो इन्फोर्मेशन है वो मैंने आप लोग उकसाथ में पहले यहां पर शेर कर अपने टेलिग्राम चैनल के उपड़ सो अगर आप लोग उसको आपर जोइन करना चाहते हो तो उसका लिंक में आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रवाइड करा दूगा उसको भी आप लोग जोइन कर सकते हो अब बात कर लेते हैं न्यूज है ना वो कहां से सामनिकल आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रवाइड करा दूगा या फिर आप लोग साइडी स्क्रिन पर देख सकते हो श्याओमी MIUI की तरफ से न्यूज है ना वो सामनिकल गया है कि Redmi Note 9 और Redmi 9 Prime और Poco M2 जो डिवाइज है ना इसके लिए Android 12 है MIUI 13 की जो टेस्टिंग है ना वो स्टार्ट हो जुके और काफी जन्दी है जो अपटेट है ना वो यहाँ पर आने वाला है और यह जो अपटेट है इसका आप लोगों को बिल्ड नमबर 13.0.0.1 का यहाँ पर देखने को मिलेगा तिनोई डिवाइज के अंदर अब भी आप लोगों को करेंटली Redmi Note 9 जो डि दिवाइज ना उसके लिए आप लोगों को इंडिया में MIUI 12.5.6.0 का अपटेट है वो यहाँ पर देखने को मिलता है तो इन तीनोई डिवाइज के लिए अपटेट है वो काफी जल्दी यहाँ पर रिलीज होने वाला है लेकिन मैं आप लोगों से बात कुरूए इनकी अ देखने वायर में के अपटेट है वो यहाँ पर अशकता है जैसे कि POCO X3 और कुछ यहाँ डिमी Note 9 Pro और रेडमी Note 9 Pro Max पर हो इनके अपको अपटेट है वो यहाँ पर पहले मिले और बात में आप लोगों को अपटेट है और रेडमी Note 9, रेडमी 9 Prime और POCO M2 जो डिवाइज ह इनके अंदर देखने को मिल जाएगा, जिसके अंदर आप लोगों को काफी जदा amazing feature है, वो यहाँ पर देखने को मिलेंगे, और control center है, वो यहाँ पर पूरा का पूरा change होने वाला है, तो अगर आप लोगों को feature के बारे में जानना है, तो already मैंने वीडियो बना रखे, वीडि आप लोगों को ओल पर प्रेस के लिए ना, और आप लोगों मारे टेली ग्राम को चैनल है, उसको जोईन कर सेकते हो, लिंक में आपको नीचे description में प्रोवाइड करा दूँआ, सो मैं मिलता है आपको next video में, तब तक लिए जैहिन वन्दे मातरम,